आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिना आलू उबाले आलू और मटर का बहुत ही टेस्टी एंड क्रिस्पी नाश्ता। जब भी आपको कुछ अलग और चटपटा खाने को मन करे और जल्दी से बन जाए तो आप इस नाश्ते को ट्राई कर सकते हैं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आज की recipe आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हम यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं, इसका मैंने छिलका निकाल लिया है। अब इस तरह से एक बाउल लेंगे।
और यहाँ पर मैं ले रही हूँ मीडियम साइज़ का ग्रेटर। अब इसमें हम आलू को ग्रेट कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाना बहुत ही आसान है और ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बन जाती हैं। तो इसी तरह से दोनों आलू को कद्दूकस कर लेंगे।
और यहाँ पर देखिए मैंने सारे आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब इसे हम दो से तीन पानी अच्छे से वॉश कर लेंगे।
इससे इसमें का जो स्टार्च है वो ख़त्म हो जाएगा और आलू का जो लच्छे हैं वो एकदम खिला खिला हो जाएगा। तो इसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसमें का जो एक्स्ट्रा पानी है उसे हम इस तरह से निचोड़ते हुए अलग कर लेंगे और इसे हम एक अलग बाउल में रख लेंगे। तो इसी तरह से निचोड़ते हुए इसका सारा पानी को हम अलग कर लेंगे। इससे जो नाश्ता है एकदम क्रिस्पी बनेगी। तो लीजिए इसका सारा पानी मैंने निकाल लिया है और ये जो लच्छा है एकदम खिला खिला है। तो बस इसी तरह से चाहिए हमें। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा कप हरा मटर। अब क्योंकि इसे हमें पेस्ट नहीं बनाना है तो इसे हम चॉपर में डाल के दरदरा सा पीस लेंगे। आप चाहे तो इसे मिक्सर जार में भी डाल के पीस सकते हैं। दो तीन बार इसे रुक रुक के चलाइएगा तो उसमें भी ये दरदरा सा पिस जाएगा, लेकिन ये आसानी से इसमें भी पिस जाता है। तो लीजिए इसे मैंने पीस लिया है, ये देखें ये इस तरह से दरदरा सा होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, ये पिसा हुआ मटर को हम आलू के लच्छे में डाल देंगे।
तो अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे।
तो दो हरी मिर्च डालेंगे, इसे हमने बारीक कट कर लिया है। आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो मिर्च पाउडर थोड़ा सा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि पहले इसमें हमने हरी मिर्च भी डाला है। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और साथ ही में आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे और इसमें चटपटा फ्लेवर के लिए इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर और खूब सारा बारीक कटी हुई हरा धनिया डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग।
एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें बाइंडिंग देने के लिए इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बेसन। तो यहाँ पर मैं दो बड़े चम्मच बेसन ले रही हूँ और इस नाश्ते को क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे दो चम्मच चावल का आटा। आप चावल के आटा की जगह दो चम्मच कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हाथ से ही अच्छे से मिक्स होगी, तो इसे हम हाथ से ही मिक्स करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपको थोड़ा सा सूखा सूखा लग रहा होगा, लेकिन इसे जैसे जैसे मिक्स करते जाएंगे ना वैसे वैसे ये बैंड होते जाएगी। यहाँ पर पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ही नहीं करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं इसे मिक्स करते जा रही हूँ ये अपने आप इस तरह से बाइंडिंग में आ रहा है। ये देखें।
तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम क्या करेंगे, हाथ को पहले साफ़ कर लेंगे। अब इसमें से हम थोड़ा सा पोषण लेंगे और पहले इसका हम बॉल्स तैयार करेंगे। उसके बाद इसे हम इस तरह से टिक्की का शेप दे देंगे। अब आप चाहे तो सारे बॉल्स बना के तैयार कर लीजिए, उसके बाद टिक्की बनाते जाइए और उसे तेल में डालते जाइए फ्राई होने के लिए,
या फिर इस तरह से एक एक बना के तेल में डालते जाइए। तो अब चलते हैं गैस के पास और यहाँ पर देखिए मैंने पहले ही तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम इस तरह से नाश्ता डालेंगे और एक बार में जितना आएगा उतना इसमें हम डाल देंगे।
तो यहाँ पर हम इसे सेलो फ्राई कर रहे हैं, आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अब इसे हम एक साइड से अच्छे से सिकने देंगे, तब इसका हम दूसरा साइड चेंज करेंगे। और गैस का फ्लेम हमने यहाँ पर लो टू मीडियम रखा है और लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे हमें फ्राई कर लेना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक साइड से ये हल्का हल्का सीख गया है। अब इसका हम दूसरा साइड चेंज कर लेंगे और इसे हम इसी तरह से अलट पलट करते हुए दोनों साइड से अच्छे क्रिस्प फ्राई होने तक फ्राई कर लेंगे। इस नाश्ते को जितना बनाना आसान है, खाने में उतना ही टेस्टी होती हैं। और यहाँ पर देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गया है, आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और देखने में कितनी क्रिस्प लग रही है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं, देख के कितनी टेम्पटिंग लग रही है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो इसी तरह से सारे नाश्ते को हम फ्राई करके तैयार कर लेंगे। फ्राई करते टाइम बस आपको यही बात का ध्यान देना होगा, इसे आप लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करें, तभी आपका नाश्ता एकदम क्रिस्पी और करारी बनेगी। और बस इसे इसी तरह से अलट पलट करते हुए अच्छे से फ्राई कर लेना है। यह नाश्ता बहुत ही कम तेल में बनके तैयार हो जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो इसे भी हम अच्छे क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए तैयार है झटपट बन जाने वाली कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी एंड क्रिस्पी नाश्ता। इसे आप अपने मनपसंद सॉस या चटनी के साथ सर्व कीजिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। आप देख सकते हैं, देख के ही कितनी क्रिस्प लग रही है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। मैं आपको इसका आवाज़ सुनाती हूँ। ये देखें, है ना कितनी क्रिस्प, तोड़ के भी दिखाती हूँ। एकदम क्रिस्प है और बहुत ही टेस्टी बनी है। तो इस नाश्ते को ज़रूर एक बार बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आज की recipe आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी एक बार ऑल पे प्रेस करें ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे।